हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो सुनीतास कीचन आज मैं चिकन फ्राइ की रेसिपी लेकर आई हूँ ये रेसिपी दिल्ली की बहुत ही फेमस डिश है और इसे बनाना बहुत ही आसान है रेसिपी सुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सुनीतास कीचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह कि आगया आने वाली वीडियो आप देख सकें तो आईए रेसिपी बनाना सुरू करते हैं और देखते हैं कि चिकन फ्राइब बनाने क्लिए हमें किन-किन सामगरी के आवश्यक्ता है रिफाइन डॉयल है चिकन को फ्राइब करने के लिए चिकन है आधा केजी बड़े-बड़े पीसेस में काटा हूँ दही है चार टेब स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट दो टेबल स्पून रेड फूट कलर हाफ टी स्पून नमक स्वाधा नुसार रेड चिली पाउडर एक स्पून भुना हुआ जीरे का पाउडर एक टेबल स्पून एक स्पून कालिमिट्स पाउडर एक स्पून धनिया पाउडर लेमन जूस एक टेबल स्पून सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करने के लिए सारे सामागरी मिक्स करेंगे उसके लिए चिकन में दही डाल दे अब लेमन जूस एट करें जिंजर गार्लिक पेस्ट बेसन डाल दे बेसन के जगह पे आप आरा रोट या कॉन फ्लॉर भी ले सकते हैं इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर दें पानी के अवशकता बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि दही है अच्छी से मिक्स हो गया है अब हम इसमें सारे मसाले एट कर देंगे सारे मसाले को एट कर दें अब इन सारी सामगरी को अच्छी तरह से मिक्स कर दें और फ्रीज में रखेंगे हम 1-5 घंटे के लिए ताकि जो इसकी मसाले है वो अच्छी तरह से चिकन में अबजर्ब हो जाए तो हम इसे फ्रीज में रख देते हैं एक घंटा पूरा हो चुका है तो अब हमने चिकन को फ्रीज से निकाल लिया है अब इसे हम हाथ की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो मसाले की कोटिंग हो अच्छी तरह से चिकन में चला जाए अब चिकन को डीफ राइ करेंगे उसके लिए हमने ऑईल गर्म किया है ऑईल इतना होना चाहिए कि आपका चिकन पूरा डीफ हो जाए और ऑईल पूरा गर्म होना चाहिए हाई फ्लेम रखें चिकन को डालते समय एक एक करके आप उतना ही एक बारी में डाले जितना कि आप तल सके यह देखिए हमने चिकन को डाल दिया है अब डीफ राइ होने देंगे गोल्डन ब्राउन होने तक गैस का फ्लेम हाई रखें दो मिनट बाद गैस का फ्लेम लो कर दें ऐसा करने से चिकन जलेगा नहीं और अंदर से अच्छी तरह से पक जाएगा यह देखिए दूसरी तरफ से पलट लेंगे ध्यान रही चिकन को डालते से मैं गैस का फ्लेम हाई रखें जब दूसरी तरफ से पलटे तो गैस का फ्लेम मीडियम और लो पे करके इसको डिफ्राइ करना है आप इसे कभी भी बना से हैं इसे अलग अलग जगा हो में अलग तरीके से बनाया जाता है कोई भी ना कोटिंग के फ्राइ करता है और मैं यहां पे कोटिंग करके फ्राइ कर रही हूं तो आप इस तरह से जरूर ट्राइ किजिए अब यह देखिए चिकन डिफ्राइ हो गय प्लेट में टीशू पेपर पे निकाल लें ताकि एक्स्ट्र ऑइल हो जाए यह उपर से बहुत ही क्रिस्प है और अंदर से सॉफ्ट है और इसका टेश्ट कुछ खट्टा कुछ तीखा है कभी कुछ अलग खाने का मन हो ता आप इसको जरूर ट्राई करें अब इसारे चिकन को निकाले है अब जो बचेवे चिकन है उन्हें भी डिफ्राई कर लेते हैं तो दुबारा से हमने ग्यास का फ्लेम हाई रखा है और गोल्डन प्राउन होने तक डिफ्राई किया है डालते से हमें ग्यास का फ्लेम हाई रखें दो मिनट बाद ग्यास का फ् पर निकाला है तो है देखें चिकन् फ्राइब तयार है आप इसे गर्मा-गर्म सालेट के साथ यहरी चटनी तो में अिस रेसिपि पर पर जारूर ट्राइल करें आपकी रेसिपी कैसी बनी है यह मुझे कमिट में जरूर से जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद हो तो लाइक जरूर करें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपने भी तक मेरे चैनल सुनीतास किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की और बिरे से पीस आप देख सकें